नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। वेलकम है आपका kundli tv के शो पंडित जी कहिन में। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपकी मुलाकात करवाती हूं हमारे वास्तु एस्ट्रो न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट और स्पिरिचुअल गुरु कमल नंदलाल जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, रिश्ता चाहे बड़ा हो चाहे छोटा, हमें बचपन से एक ही बात समझाई जाती है कि हर रिश्ते को सम्मान और रिस्पेक्ट देनी चाहिए। लेकिन आज के परिवेश में जाने अनजाने में हम किसी ना किसी तरीके से अपने से बड़े या छोटे की, अ, इंसल्ट कर देते हैं। लेकिन उसके कारण क्या आपको पता है कि हमारे कुछ ग्रह भी खराब हो जाते हैं? इसके बारे में जो हम पूरी जानकारी है पंडित जी से लेते हैं। पंडित जी, सबसे पहले तो मैं इसके बारे में सच्चाई जानना चाहती हूँ, क्या ऐसा कुछ होता है कि हमारे ग्रह सच में खराब होते हैं?
जी बिल्कुल, बिल्कुल खराब होते हैं और आप माने ना माने हमारा हर रिश्ता कुंडली का हर भाव तय करता है।
जी।
मैं एग्जाम्पल देना चाहूँगा, सातवें भाव से पत्नी या पति का भाव देखा जाता है, उसी प्रकार से दसवें भाव से पिता का भाव देखा जाता है।
जी।
पिता के भाव से दसवां भाव यानी कि फिर से पत्नी का भाव, उससे दादा को भी देखा जाता है।
जी। जी।
माता का भाव हमारी कुंडली में चौथा होता है, तो चौथे भाव से चौथा भाव माना माता की माता नानी को देखा जाता है।
जी।
इसी प्रकार से लग्न से नाना को देखा जाता है और लग्न से दादी को भी देखा जाता है, यानी कि जो पिता की माँ है, पिता के भाव से चौथा भाव।
जी।
हमारे छोटे भाई बहनों का भाव तीसरा होता है और बड़े भाई बहन का भाव जो होता है वो होता है ग्यारहवां। इसी प्रकार से हमारी भाभी, भाई, भतीजे, बच्चे, हर एक का एक निश्चित भाव है और उसकी डिसरिस्पेक्ट करने से, उनकी डिसरिस्पेक्ट करने से, उनके सामने बदतमीजी करने से हमारे वो भाव कमजोर पड़ जाते हैं, हमारे वो प्लैनेट्स कमजोर पड़ जाते हैं और नेगेटिविटी आती है।
जी। जी।
देखिए, कई जगह लाल किताब में ये तक भी कहा गया है कि बुआ के बेटे की सेवा कीजिए।
जी।
कई बार ऐसा भी आया है कि साली को बहुत दिन घर में मत रखिए, अदरवाइज बुध खराब हो जाएगा।
जी। जी।
कई बार ऐसा भी आया है कि अपनी बिन ब्याही बहनों की सेवा कीजिए, उन्हें हरा कपड़ा दीजिए, बुध ठीक हो जाएगा।
जी।
ऐसा भी आता है कि पत्नी के सिर पे सोने की कंघी लगवाएं ताकि आपका बृहस्पति ठीक हो जाए, जो बाधाएं आ रही है आपके जीवन में वो ठीक हो जाए। ये किस लिए, इसे हमें समझना होगा। हमारे कुंडली का हर भाव, हर भाव एक निश्चित स्पेसिफिक इंडिकेशन देता है कि आपका भाव किस रिलेशन से रिलेटेड है। जैसे कि हमारा तीसरा भाव अगर हमारे छोटे भाव का है, भाई का है, तो हमारी भाभी का भाव हमारा भाग्य भाव होता है। आप भाभी की सेवा करेंगे, आपका भाग्य बढ़ जाएगा।
जी।
आपका बड़े भाई का भाव अगर ग्यारहवां है तो आपकी बड़ी भाभी का भाव पांचवां होगा। अगर आपको बच्चों में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपने भी देखा होगा बड़े भाई के बच्चे आपने अडॉप्ट कर लिए, आपको भी बच्चा हो गया। ये अमूमन ऐसा होता था, आजकल वो ट्रेंड खत्म हो गया है।
जी। जी।
लेकिन इसका क्या कारण होता था ये हमने कभी समझने की कोशिश नहीं की। ज्योतिष हमेशा लॉजिक पे चलता है, जहां लॉजिक नहीं है वहां ज्योतिष ही नहीं है।
जी।
इसलिए हमारा हर संबंध कुंडली का हर भाव तय करता है। हमारे घर का वास्तु भी हर भाव को, हर रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है।
जी।
जैसे अगर हमारी कुंडली में पूर्व दिशा का स्वामी खराब है तो हमारे घर का वास्तु जो होगा पूर्व दिशा का खराब होगा। कभी भी आप एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको, मकर लग्न के जातकों के लिए पूर्व मुखी घर शुभ नहीं होता। उसका कारण यह होता है कि इसका रेसिप्रोकेटिव भाव जो है वो सूर्य से संबंधित है, छठे भाव का स्वामी सूर्य है यहाँ पे, इसलिए पूर्वमुखी मकान उनको कभी सूट नहीं करेगा। इसी तरीके से बड़े भाई से उनके संबंध कभी ठीक नहीं होंगे, पिता से उनके संबंध हमेशा कटु रहेंगे, ये तय होता है।
जी।
अब इन्हीं चीजों को सुधारने के लिए हम कई बार क्या करते हैं, पिताजी को शहद खिलाइए, पिताजी को लाल कपड़ा गिफ्ट दीजिए, अपनी नानी की सेवा कीजिए चंद्रमा को ठीक रखने के लिए, अपने दादी की सेवा कीजिए, अपने भाई बहनों को कुछ गिफ्ट दिलाइए।
जी। जी।
तो हमारे रिश्तों में ही हमारे ग्रह बसे में, इस बात को समझना होगा।
अभी पंडित जी आपने बताया कि पिता को शहद खिलाइए या कुछ गिफ्ट दीजिए।
हम्म।
अगर मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके मदर नहीं है, फादर नहीं है, या मान लीजिए कि वो अनाथ है, तो वो कैसे अपने ग्रह को सुधार सकता है?
देखिए, ग्रहों और कुंडली के काल चक्र के हिसाब से ना ही सिर्फ हमारे पेरेंट्स, इसके अलावा बहुत सारी चीजों का समावेश है कुंडली में।
जी।
चौथा भाव माता के साथ साथ गाय को भी सिंबलाइज करता है।
जी।
आप गाय की सेवा करके अपने चंद्रमा को सुधार सकते हैं।
जी।
चौथा भाव गंगा का भी भाव कहा गया, आप गंगा स्नान करके अपने चौथे भाव को सुधार सकते हैं।
जी।
सातवां भाव पुष्कर का भाव कहा गया है, जिनकी शादी नहीं होती तो उनको क्या बोलते हैं, पुष्कर स्नान कीजिए, पुष्करणी कीजिए, तो वहां पर स्नान करने से वो भी सुधर जाता है।
जी।
सातवां भाव आपके हिसाब से आपके बिजनेस पार्टनर का भी कहा गया है। अगर आप किसी बिजनेस पार्टनर के साथ में इन्वॉल्व है, आप उसे कुछ गिफ्ट दीजिए, आपका सातवां भाव सुधर जाएगा।
जी।
आठवां भाव भी इसी प्रकार से, जहां पर भी कोई समस्या आती है तो लाल किताब के अनुसार अगर हम चलें, अगर किसी को सेहत से संबंधित प्रॉब्लम है या उसका राहु बहुत ज्यादा खराब है, तो हम क्या बोलते हैं, एक खुशबूदार फूल गंदे नाले में फेंक दीजिए, उसका क्या कारण है? उसका कारण यह है कि आप यहां पर केतु को छठे भाव में लेके आ गए और आपने राहु को बारहवें भाव में फेंक दिया।
जी।
जो फूल है वो केतु का प्रतीक है, खुशबूदार फूल जो हमेशा दे रहा है, मोक्ष का प्रतीक है। उसको आपने छठे भाव में फेंका तो ऑटोमेटिकली राहु जो है वो बारहवें भाव में इंपैक्ट दे रहा है। आपकी जो तबीयत खराब हो रही थी वो तबीयत ठीक हो जाएगी। ये उसका मूल उदाहरण है।
जी।
कुंडली का हर भाव अपने आप में कनेक्टेड है।
तो पंडित जी अभी आपने ग्रहों की बात की, हम ग्रहों की बात पे आते हैं। तो मान लीजिए किसी का सूर्य ग्रह खराब है और कौन सा ऐसा family member है जिसकी वो सेवा करे या उसको रिस्पेक्ट दे या कोई भी ऐसी चीज करे जिससे उसका जो सूर्य है वो ठीक हो जाए?
हाँ। जी बिल्कुल। देखिए, पिता की सेवा करने से सूर्य आपका ठीक हो जाता है।
जी।
सात ब सात के अंदर सास की सेवा करने से, सास तेजस्विनी कही जाती है।
जी।
देखा होगा आपने कि सबसे ज्यादा भूमें जो अपनी सास से घबराती हैं, उनसी से कन्नी काटती हैं।
जी। जी।
तो सास की अगर आप सेवा करेंगी तो सास को सूर्यमुखी कहा गया।
जी।
तो सास की अगर स्त्रियां सेवा करती हैं और जो बेटे हैं वो अपने पिता की सेवा करते हैं या अपनी सास को कुछ गिफ्ट देते हैं तो उनका सूर्य ठीक हो जाता है।
जी। तो पंडित जी नवग्रह को सुधारने के लिए कौन से फैमिली मेंबर्स की सेवा की जाए या उनकी रिस्पेक्ट की जाए जिससे हमारे नवग्रह जो हैं वो शांत रहें?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता देता हूँ। सूर्य के बारे में तो हमने जान लिया, चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा को अगर आप ठीक करना चाहते हैं, उसके शुभ प्रभाव लेना चाहते हैं, तो आपको चाहिए कि आप अपनी दादी की, नानी की, अपनी मदर की सेवा कीजिए या किसी विधवा की सेवा कीजिए, उसको सफ़ेद कपड़ा गिफ्ट कीजिए या गौ की सेवा कीजिए।
जी। जी।
उसको आप चावल की भूसी खिला सकते हैं, सात ब सात के अंदर सफ़ेद चीज़ें आप गिफ्ट दे सकते हैं। अगर आप मंगल को ठीक रखना चाहते हैं तो अपने छोटे भाई बहनों की सेवा कीजिए, भाई की, नॉट बहन की, आप अपने भाई की सेवा कीजिए और उनको लाल चीज़ों को गिफ्ट दीजिए।
जी।
आप उनको गुड़ खिलाइए, तांबे की चीज़ें दीजिए, रेड कलर का मफलर दीजिए या रेड कलर से आप जो भी कुछ करना चाहते हैं। अगर आप बुध को ठीक करना चाहते हैं तो अपनी बहन की, बेटी की, साली की, छोटी कन्याओं की सेवा कीजिए, उनको हरी कांच की चूड़ियां गिफ्ट कीजिए या किन्नर की सेवा कीजिए, उससे आपका बुध जो है वो ठीक हो जाएगा। हरे कपड़े, इलायची, फिटकरी, मिश्री, इस तरीके की चीज़ें अगर आप गिफ्ट देती हैं छोटी कन्याओं को तो बहुत अच्छा हो जाएगा। सात ब सात के अंदर अगर आप बृहस्पति को ठीक करना चाहते हैं तो संतों की सेवा कीजिए, गुरुओं की सेवा कीजिए। सात ब सात के अंदर किसी सन्यासी की सेवा कीजिए या मंदिर की सफाई कीजिए। किसी भी सार्वजनिक मंदिर की आप अगर सफाई करते हैं तो आपका बृहस्पति ठीक हो जाता है। बात करते हैं हम शुक्र को ठीक करना है तो शुक्र का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है आपकी धर्मपत्नी या आपका धर्मपति। अगर आप अपने जीवन साथी की सेवा करते हैं या उसको प्यार, उसको हैंडल करते हैं, उसे कुछ गिफ्ट देते हैं तो आपका शुक्र अपने आप ठीक हो जाता है। शुक्र को ठीक करने का सबसे बढ़िया उपाय है, अगर आपकी पत्नी हंसती रही तो आपका शुक्र ठीक रहेगा, अगर आपका पति खुश है तो शुक्र ठीक रहेगा।
सात ब सात में अब हम बात करेंगे शनि को कैसे ठीक करें। अगर आप अपने दादा वगैरह की सेवा करते हैं, अगर आप अपने पितरों के लिए जाप करते हैं, तो आपका जो शनि होता है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। आप अपने सास की, जो पुरुष मेंबर्स हैं वो अपने अगर सास की सेवा करते हैं तो उनका शनि ठीक हो जाता है। सात ब सात के अंदर आप ये समझ के चलिए कि जितने भी मजदूर हैं, जितने भी मेहनतकश लोग हैं, जो रेड़ी वाले, सामान उठाने वाले, सामान ढोने वाले, रिक्शा वाले, जो मेहनत करके, साइकिल रिक्शा वाले, ऑटो वाले नहीं, साइकिल रिक्शा वाले, जो मेहनत करके किसी भी तरीके से शारीरिक बल के कारण अगर वो कोई कर्म कर रहे हैं तो वहाँ शनि ठीक हो जाता है उनकी सेवा करने से। उनको काले छाते दीजिए, काले जूते दीजिए, कंबल दान कीजिए, उससे शनि ठीक हो जाता है आपको। राहु को ठीक करने के लिए सर्वश्रेष्ठ तरीका बताया गया है काली गाय की सेवा। काली गाय की सेवा करके आप राहु को ठीक कर सकते हैं। केतु की सेवा के लिए जितने भी अपंग हैं, जिनका किसी का हाथ कटा हुआ है, कोई किसी की आंख नहीं है, किसी की उंगली नहीं है, अगर आप उन लोगों की सेवा करते हैं, ऐसे सन्यासियों की सेवा करते हैं जो सन्यास लेकर संसार को त्याग चुके हैं, तो आपका केतु ठीक हो जाता है। प्लस आप मंदिर के बाहर की सफाई करते हैं तो आपका केतु ठीक हो जाता है और आपको शुभ परिणाम देता है।
जी, तो पंडित जी कोई एक ऐसा गिफ्ट जिसको देने से हमारे सारे ग्रह ठीक हो जाएं।
देखिए, ये गिफ्ट नहीं होकर के एक ऐसा उपाय है जिससे आपके सारे ग्रह, आपकी सारी चीजें ठीक हो जाएंगी।
जी। जी।
आपका जो कुटुंब है, आपका जो वर्ण है, जो कुटुंब है, जो आपका गोत्र है, उससे समानांतर रूप से लगभग सबसे ग्यारह ग्यारह रुपए ले लीजिए और उस पैसे को जमा करके जितने भी आपके गोत्र में है, अब जैसे मैं अगर गोत्र से गिरी हूं तो मेरे गोत्र में जितने मेरे परिवार में गिरी गोत्र में जितने लोग हैं, मैं उन सबसे समानांतर रूप से सौ रुपये धारण करता हूं, ले लेता हूं।
जी।
और वो अगर वो सौ जने हैं तो मेरे पास में लगभग लगभग दस हजार रुपये आ जाते हैं।
जी।
उस दस हजार रुपये से आपको क्या करना है, किसी भी संडे के दिन आपको गायत्री के निमित्त हवन कराना है और हलवा पूरी का भोग लगवा करके ब्राह्मणों में और कन्याओं में, अगर ब्राह्मण ना भी मिले कोई बात नहीं है, कन्याओं, एक कन्या सौ ब्राह्मण के बराबर होती है, लेकिन वो कन्या होनी चाहिए।
जी।
कन्याओं में वो वितरित कर दें, गाय की सेवा करें और पक्षियों की सेवा करें। इस चीज को पांच पार्ट्स में डिवाइड कर दें। कौवों को भी खिला दें तो आपके पितृ शांत हो जाते हैं, कन्याओं को खिलाएं तो आद्या शक्ति जो है वो आप पे प्रसन्न हो जाती हैं। भिखारियों की, गरीबों की सेवा करें तो शनि राहु केतु ठीक हो जाते हैं आपके। और धार्मिक काम आप कर ही रहे हैं, इसलिए बृहस्पति और शुक्र वैसे ही ठीक हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी से हम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा यूट्यूब चैनल kundli tv और Facebook page kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।